कुछ करते हैं और आज हम मौभाइल-फोन का क्यामरा से रिलेटडेट temple को किसी भी मौभाइल फोन में अगर आगर कम्रा से रिलेटड कोई भी प्रोडमा जाए तो उसका रिपेरिंग कैसे करना है इसका डिटाल इंफरेशन हम इस क्लास में लेने वाला है तो कोई एंपरणी होता है तो किस तरहका एर दिखाई देदा है पण रगर कम नहीं करें या केम्रा से डिलेटड बूर्ड में क क्यामरा नौट कनेक्ट और कोई इसके लाब आघने कामरा नौट कनेक्ट्ट ओके जूसरा बताएं या और कैमरा फिल्ट उ कनेक्ट क्यामरा एर और कुछ क्यामरा ओपन ही नहीं होता है क्यामरा कैनोट ओपन क्यामरा खोलने पर फोन हैंग होना या फोन रिस्टार्ट हो जाना इस तरह का प्रॉल्म होना या फोन रिस्टार्ड हो जाने है यह फिस्टार्ट हो सकता है तो सलूशन कैसे करेंगे सबसे पहले तुम बैशिक चीजद देखेंगे है कि भी सिंड हम cusap death isn't basic में सबसे पहले इसका setting देखना होगा uen कि स्टाइग मेर सबसे पहले आपको क्या करना होगा सेटिंग देखना होगा मतलब सौप्ट रेलेंच कोई प्रॉपलम है तो उसको この कामरा का सेटिंग को आप रिशेट कर सकते हो या फून को हार्ट रिशेट करके भी देख सकते हो रिशेट करने पर अगर हो जा रहा है तो है ठीक है सेटिंग से ही प्रॉब्लम है रिशेट करने पर नहीं हो रहा है तो फिर दूसरा क्या करेंगे हम सेगेंड काम क्लीन करना है कभी भी आपको पार्ट को गदलने से पहले क्या करना होता है क्लीन करना होता है क्लीन किसको करेंगे क्यामरा का प्लेक्टर के साथ क्लीन करेंगे एख लिए फंगस लग जाने पर या कारवन लग जाने पर भी प्रॉल्म होसकता है क्लीन करने के बाद नहीं हो रहा है तो फिर आपको क्या करना है कनेक्टर को अच्छी तरह से देखना है कनेक्टर में कोई पीन अगर डाइमेज है कनेक्टर का लगाने के टायम में अगर पीन भी डाइमेज होने का चांसे हो सकता है तो कनेक्टर को देखिए कनेक्टर अगर फल्टी मिला है पीन कोई डैमेज है तो कनेक्टर को रिप्लेस करना होगा तो इसको आप रिप्लेस्ट कर सकते हो और कनेक्टर सही है तो फिर आप फोर्च में क्या कर सकते हो क्यामरा को चेंज करके देख सकते हो इस तो मैंनि यह सारा कंडिशन अभी सही आ रहा है तब हम क्या करेंगे बोड का इसका जो सरकीछ उसको टेस्ट करेंगे फिर फिफ्ट नर्मर में आपको क्या करना है इसका कनेक्टर का जी एर वेलू चेक करना है और पुजिटीव पिंस परो यह उसके लिए आपको क्या करना होगा कून सामम शव्रेक्त इक प्लालन और वीओ होगा इसको लिए अट लिस्ट कैमेरा का इस वीपोन का कैमेरा है उसका ले आउट एक बाद देखेगा तो आपको इस समझ में आएगा तो ले आउट देखने के बाद भी जो पीन होता है उसका information आपको होना चाहिए जैसे camera में कितना voltage आए है और signal जो होता है उसका detail information अगर आपको है तो लियाउट देखके आप इसको बहुत आसानी से रिपियर कर सकते हो तो कैमरा में कितना टाइप का वोल्टेज मिलेगा तो कैमरा का साउंड के लिए नहीं आ रहा है कैमरा का एक कैमरा कर लिए आउड का मतलब जैसे कनेक्टर आप लिए आप क्या है देखेसे तो बूड देखके प्तार तो नहीं चलेगा इसका क्या करना होगा आप देखना के सर की डाइगराम देखगा या लियाउट का मतलब है पीन का नाम के ऐ詞ेессी को नाम लिखा हुआ है यह मानिगा हुए क्या समझेंगे एक क्लॉक काने वाला पीन है फिर माने किसी पिन का नाम रिखा हुआ है SDA तो हम क्या समझेंगे AI2C का लाइन फिर दूसरा का नाम क्या रहा है है तो अगर को इस तरह का कोई नेमिंग वाला अगर आपको पिक्चर मील जाए गूगल से या डियाग्राम से तो आपको क्या होगा टेस्ट करने में आसानी वहाँ होगा जैसी मानिये पूजिटिव होगा और इसके बात मानिये यह वाला पीन मानियं ग्राउण है तो हम क्या में इसको चेक करेंगे तो क्या होगा इसका घ्लू हमें 257 मिलना चाहिए एक पर देखना होगा गोगल में सब्सक्रा करके भी देख सकते हैं या तो स्केमेटिक डियाग्राम से भी मिल जाएगा या तो Google में या बोन्यो या जो पेट कोई शॉफ्ट या प्लीज करते हो उससे भी मिल जाएगा तो में कैमरा में या किसी भी पार्ट में आपको जो signal मिलता है वह दो टाइप का या जो पीन होता है उस में इन जादा रहेगा और वित इसमें ज्यादा रहेगा तो इसके लिए आपको पूरा डीटेल, किस तरह का voltage आओ का सीग्नल आओ से उसका तोतल इंफ्रमिशन आपको समझना होगा जो चलिए पहले मैं कैम्रा का इनफ्रमिशन आपको दे देता हूं voltages दीनलों कि लोता है उसको अपरेट करने के लिए जोीयों ऊसको किया बोलेंगे एनलोग बोलेज बोलेंगे और उसके बाद क्या होता है चैमेरा के अंदर IC भी होता है जो दूए Think वương, गर इसका क्या करता है processing करता है processing करने के लिए जो IC होता है उसको हम क्या बोलता है digital circuit गैमरा में क्या रहाएगा analog circuit भी रहेगा और digital circuit भी रहेगा तो तो आपको मालूम होगा डीज्ट सर्किर का जो वोल्टेज होता है अलवेज कम हूता है एनलोग सर्कुल्ट का वोल्टेज he us अल्वेज कहता है हाई होता है जो इसमें नर्मली 2.8 V मिलेगा एनलोग सर्कीट को और जो डिजिटा सर्कीट है उसका वोल्टेज उता है 1.1 या 1.2 1.1 से लेके 1.2 वोल्ट डिजिटल का वोल्टेज होगा इसको हम बोलेंगे इनलोग इसका अगर नेमिंग करना जाए तो इसका हम क्या बचसकते है भी क्याम ए इसको हम एक नाम यह देह सकते हैं मतलब क्यामरा का वोल्टेज कॉन सा वोल्टेज एनलोग और इसका नाम क्या देह सकते हैं भी क्याम तो कोई फोन में इस तरह का नेमिंग दिया रहेगा लेकिन सभी फोन में ए नेमिंग रहेगा जोरी नहीं किसी में क्या लिखतेगा बीडीडी VDD जैसे digital voltage DVD और इसको लिख देगा AVDD analog voltage AVDD voltage को VDD बोला जाता है या VCC बोला जाता है अगर यह दो वल्टेज में से कोई एक नहीं मिलता है तो camera काम नहीं करेंगा चाहिए वह फॉंट चाहिए चाहिए फोन का camera हो तो इसमें 2 वल्टेज तो minimum चाहिए चाहिए यह चाहिए रहा है इसका voltage कितना होगा 2.8 इसका voltage कितना है 1.1 या 1.2 तो अगर आपके पास कुछ भी नहीं हो तो phone का on कीजे और फिर camera का application होता है उसको खुलना होता है यह जो voltage है इसको हम conditional voltage बोलते हैं conditional का मतलब क्या होता है जब इस part को चलाया जाएगा तब जाके voltage आप बनेगा पहले ही नहीं बनेगा जैसे मैंने SIM card का voltage पहले ही तो नहीं बनता है जब हम SIM card डालते है फोन में तब बनता है और camera में भी क्या होता है जब memory card डालते है तब बनता है और camera में भी क्या होता है जैसे camera डालने पर भी नहीं बनेगा जब एप्लिकेशन खोलेंगे तब जाके voltage बनेगा तो इस voltage को चेक करने के लिए आपको क्याप करना होगा फोन करना होगा camera का जो application है उसको खोलना होगा और फिर voltage चेक किजाएगा तो यह दो voltage आपको मिलेगा अगर वोल्डेज मिल दा है तो इसका मतलब आपको क्या समझना है मतलब voltage का प्रॉल्म नहीं है फिर जो प्रॉल्म हो सीग्नल लाइन से हो सकता है अर मनि यह कहता है कि SDL और SDL तो लाइन है सब्सक्राब हो जाए तो इसमें क्या प्रॉल्म है जा चाल यह बताते हैं बात में पहले बोल्टेज समय लेते हैं ठीक है कुछ ने एंसर लास्ट में किजाए नहीं फिर क्लास डिश्टब हो जाएगा से पहले समझ लिजे फिर आपको कांसेप्ट जब क्लियर नहीं होगा तो फिर लास्ट में और रौक तो शील प्रोस्यंग आई सी करता है तो उसके लिए कह रहा है मानिया सभी क्यामरा में एक ही डिजाइन होगा तो आप पिन को रहेघंगा तो में रहेगा इसको रट सकते थे या एक सरकिर को अम रख लेते तो सारा कामरा चेख हो जाएगा लेकिन विजाइन नही इसका design अलग हो जाएगा लेकिन design अलग होने से या पीन का position अलग होने से यह जो पीन का naming है या बोल्डे ज उचेंज नहीं होगा जो signal pin होता है camera का वो चेंज हो जाता है उसका कारण क्या होता है जैसे high megapixel camera मैंने 10 megapixel का camera है किसी में 20 का है किसी में 30 का है तो क्या होगा जितना ज्यादा megapixel का camera होगा उतना उसका photo जो capture करेगा या जो graphic capture करेगा उसका size बड़ा size बड़ा size का जो फाइल है उसको transfer करने के लिए उसको ज्यादा पीन चाहिए तब ही जाकर क्या होगा फास्ट ट्रांसफर होगा तो उसके लिए आपको check करने में या उसका repairing करने में कोई भी प्रॉलम नहीं होगा तो चलिए दो voltage मालम होगा एक analog voltage दूसरा digital voltage और इसके अलावा एक आपको और भी मालम होगा किसी भी section को वैसे किसी भी section से data जो transfer होता है उसके लिए क्या होता है हमें एक और voltage चाहिए होता है उसको हम क्या बहते है भी आयो या dvdd उसको हम dvdd आगे हम क्या लिख सकते है आयो dvdd या इसका अदूसरा नाम हो सकता है dvdd दियो का मतलब क्या होगा है data out या आयो का मतलब input output dvdd इस तरह से तो यह नाम आपको याद कर लेना है नाम अगर आप समझ जाते हो तो यहां पर voltage मानी नहीं भी लिख्था हुआ है फिर भी आपको मालूम हो जाएगा इसमें कितना voltage आएगा 1.8 या यह दोनों सेम है नेमिंग अलग है और इसके अलावा एक क्या होता है फोकस बोल्क और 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 फोकस तो जिस क्यामरा में अटो फोकस का अफ्षन है उसमें अटो फोकस का फंक्शन को चलाने के लिए एक अलग voltage भी चाहिए तो उसको हम क्या बहु सकते हैं इस तरह से कैमरा में maximum 4 voltage हो सकता है एक अटो फोकस एक एनलोग एडिस्टल और एक आयो तो यह होगा बोल्टेज का इसमें आटो फोकस का फंक्शन है उसमें रहेगा जिसमें आटो फोकस का फंक्शन नहीं है उसमें नहीं रहेगा जैसे फ्रॉंट कैमरा में आटो फोकस नहीं होता है तो इस अब फ्रॉंट कैमरा में ज्यादा करके आपको आटो फोकस नहीं मिलेगा लेकिन अगर है तो मि का रिक्वायर्मेंट है क्यामरा सेक्षन को जरूरत पढ़ने वाला वोल्टेज यह सब्सक्राइब होता है यह थो प्राइमरी वोल्टेज तो कोई भी नहीं तो प्राइमरी वोल्टेज मिलने का दो तो कि itself हो सकता है एंफ होता है पावण पावर मेनेजमेंट आपट के ऐसी और दूसरा हो सकता है या है जो बैशनले फोल्डेस अम्हें को तो ग्याव फोल्डेस के फारीड के थ्याँ सब्सक्रों और पवावर मेनेजमेंट या पावर virus you के तिक्था रहते हैं दीजाइन रखके मतलब कोई का श्री理 होता है Can you कि इस सेक्षन को जो बोल्टेज आए थो थोर ज़ाधा ही होता है यह विप पाउर को कंजूम करने वाला एक डिवाइस है तो इसलिए इसको ल्डियों का अगर दे दिया तो पाउर आशी का लोड जो है उक्काम होगा तो कि मैक्शिमम जो हाई क्वालेटी फोन है उसमें कौन कौन सा पीन यूज होगा तो इसमें कैमरा क्या करेगा फोटो कीचेगा या वीडियो को क्याप्चर करेगा तो आपको मालूम होगा फोटो एंड वीडियो का साइज क्या होता है सबसे बड़ा होता है वीडियो का साइज सबसे बिग साइज का होता है वह भी अगर HD व क्या चाहिए जो number of data pin है वो ज्यादा होना चाहिए data transfer का जो पीन हो ज्यादा होना चाहिए तो data transfer का जो communication हो एक केहती है Mobile communication का मिसी call wen도 कि होता है पर्लाइन से जो डेटा है उसको ट्रांसफर किया जाएगा और सीडेल में यूज जो लाइन उसको क्या बोलते हैं इस्टी ये लाइन और पर्लाइल में क्या रहेगा एस्टी एक जगह पे डीजीरो डीवन जैसे मेमरी कार्ड में हम देखे थे दीटू दीट्री दीट्री तो ये क्या है डेटा भेजने का पैलल कम्निकेशन करने का सिस्टम है तो जीजीरो का मतलब क्या हुआ मतलब क्या है देट ऐसे में जूद ट्रांसेट गावागा वो क्या रहेगा ननमल्ली डिजिडल में जो डेता रहता है तो एक ₹ e 1 ञेसा देट है तो बेसा से क्या होगा 0 भी ट्रांस्फर होगा ₹ 0-1 दोनों। इससे ठ्रांस्फर होगा डी 1 से भी 0-1 दोनों ट्रांस्फर होगा ₹ दोन से भी जीरो वन डोसम लेकिन बचिन लेकिन मैनि अगर वेशिकिव म्हान जिरो जीरे ऑलग लाइन और नजशू के लिए ताल जाएंग केदेशन यहां से आपको डेटा भीजने मनिए यह CPU हो गया और यहां पर मनिए कोई कोई चीज मनिह घिकांथ कसे लेए चीप घॉर।ünd में उस फाइल को छूण करना है तो फो क्या मिलखक करेगा अगरिशंए में चार लाइन के साथ क्या चाहिक शूग को चाहिक शॉप का लाइनपशा है तो लाम आपके ऒंखेंखना क्या इस आपके आएक eventually अव्, तो दूसरा में फिर से क्या होगा इससे फिर चाहर निकल सकता है 1111 भी निकल सकता है जो भी भेजना है सीप्यों को वह एक बार में चाहर डाटर निकले रहे लेकिन जाने का रास्ता चाहर होगा बार में जल्ली कारी करने के लिए फाइल साइज बढ़ा गाया जैसे मानिए अगर शिंगल लाइन होता है तो चाहर डाटर भेजने के लिए कितना चाहिए सेम टाइम में चाहर वेज आजा सकता था कि नहीं एक लुग निकला फिर दूसरा क्लाट आया फिर दूसरा वन निकल पिर तिसरा क्लॉक आया मेलिज़े 0 निकला फिर चौथा क्लॉक आया फीर 1 निकला until 2 बार में चारद़ा गया यहां पर पर कद कर लिए चार पॉच्अ रॉक्राम तर्स तो इसको बोला जाता है पैर्ल constraints मतलके यह ता यह दा दा निकल जाए लोग लएड़ा ने ब्राइन जाए ज्द what file 62 ज्यदा जाएगा ना इस स्पीड तो clock पे डिपेंड करता है जो स्पीड है वो clock paperwork करिया 5 मनिन ज्यादा है तो यह वे जो डटा आ ज़ए अब देख रहो यहां पर मैंने 4 डटा यहां पर लिख़ा 수ल आका कि नहीं नहीं एक सेगंने एटा निकाले एक हजार दो हजार दो हजार या 20,000 लेकिन चार लाइने आप जो बता हैं डाटा जाने के लिए पैरलल का है कुछ को मतलब जाने में सुगम्ता उ चर अलों हो इसलिए लाइन है लाइने मैं अलग डाटा जाएगा कि सब्सक्राइन में अलग डाटा जाएगा मतलब जो फाइल है मानिए कई पाइल यहां पर मानिए 0-0 0 जो डीश्टल होता है इस तरह का होता है तो इसका साइज कितना है शिक्टिन बीट का फाइल है वो सिप्टिन के पास है सिप्यू को क्या करने उसको SD कारड को भेजना है तो क्या होगा एंट लाइन होता तो एक ही बार में चला जाता है लेकिन लाइन कीतना है जी चार तो आख टो जाएगा नहीं जब चार क्लॉक मी लेगा उसको तब जाके एक पूरा का फाल कर दो तो इसको कितना टाम लगेगा ट्रांसफर होने में चार सेगे नहीं लगेगा लेकिन एक क्लोक क्या होता है क्लोक एक सेगें में जो प्लोक है वह मानिये क्लोक है मानिये सिर्फ चार हर्थ है तो एक सिंद में पूरा दाटर ड्रांसपर हो जाएगए नerd हर्ज कॉम गया हो हुब कि जो डाटर ट्रांसपर न्हों इक सेग disp ऐसकूद में से चर लिए किक्षांट हे pitches रहेहाब तो इसको एक सेंद भी लगेगा, नहीं लगेगा ना, यह तो बहुत मुतलब बहुत MOND में data transfer हो जाएगा, लेकिन जो CPU का Formula का clock होता है, या जो camera का clock होता है, इससे भी जादध होता है। मैंनि one, one Msicです iska मतलब क्या हुआ, CPU, one seconds में कितना बदर data transfer करेगा, मज़ें सब् específic reboot को इतना बार इंटू इतना बार इंटू बनी एफ हो लाइन है स्ट्भ कितना डाटा सफर करेंगा कितना बिट मानि CPU का लॉग कितना है 1 MHz तो CPU एक सेगन में इतना बार डड़ा निकालेगा और एक बार में कितना ड़ा निकल ला है चार निकल ला है, टॉटल डड़ा का साइज कितना हो गया? 4,60 मतलब इतना डड़ा एक सेगन में ट्रांसफर हो जाएगा तो मानि आपका वीडियो का साइज है, वीडियो का साइज मानि इससे अगर जजादा इससे कम है तो ये सेगन भी नहीं लाएगा है मेरे ऋए लेकिन 2G1 ca video है याओ 2G1 वीडियो değer अक्त ult कोई फाईल रैंग फैने फैन तो क्या होगा एक सक्वाइन में इसके अंदर तो बह। शार फाइल होगा न बह। शारा ी वाइन फॉलिक फिर सब्रेवने उने हो बह। जाएक अनधित अधीत सब्सक्राइब का मतलब सिंप्ली क्या समझे आपको यह पैरले लाइन का मतलब एक बार में अगर चार लाइन तो चार बिट राटर रहोगा एक क्लॉक पॉल्स के साथ अगर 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 आठ हो जाये तो क्या होगा एक क्लॉक पर आठ बिट ड्राटर रहोगा तो 16 वीट बाती चांशट नेश्टप लैपटप में यूज़ होगा मोवाइल में नर्मली आपको एट बिट यूज़ हो सकता है एट बिट और आईसी टू आईसी क्या होगा यह ज्यादा होगा जिस चाहिए थो क्या होगँ आइसी टू पार्ट हो गया मतल intend यह का सिप्यू से लेका कैमरा में नकिनES k喪क मैं इस उसके अंदर भी टाटर ट्रांसफर होता है उसमें ज्यादा लाइन रहे उसमें सोलर लाइन बद्टिस लाइन इस तरह से रहेगा तो उसका कम्निकेशन और फास्ट होगा जैसे CPU to RAM हो गया या CPU to memory IC हो गया तो बहुत ही जादा फास्ट होगा अगर एक ही बार में बहुत ज्यादा लाइन से ट्रास्पर करने तो उसको हम बलेंगे पैरलल कम्निकेशन तो कैमरा में क्या होता है इसको हम क्या बलते है जैसे अभी हम मैं आप क्या बता रहा था डी 0 डी 1 यह माणि यह डी 0 को हम दो लाइन में चेंज करते डी 0 पी आंडी 0 एन तो अब क्या होगा लिएका प्रेंटिक क्लाओ डीजीरो के जागा पे अगर हम दो लाइन का यूस गरें बंदी जीरो है उसको हम क्या करदे रहे हैं दो लाइन में अलग अलग करदे अगर इसका पोजीटिव डाइड़ला भीजन आइन मानि 1 को भीजना है तो इससे जाएगा और 0 को भीजना है तो इससे जाएगा अब फिर मानिए D1 है तो D1 को भी हम क्या कर दे रहे हैं D1P and D1N तो अब क्या होगा और फास्ट होगा कि नहीं होगा वह और तेज हो जाएगा जैसे वन और जीरो मनि इसको वन भीजना है तो उसके लिए अलग लाइन जीरो को वेट नहीं करना होगा डारेक्ली अपने अपने लाइन से ट्रांसफर हो जाएगा तो यह होता है अगर D2 है तो उसके लिए होगा फिर D2P and D2N तो इसमें एक क्लॉक कितना चाहिए है मनिए तीन लाइन डेटा के लिए है फिर क्लॉक भी तो चाहिए न बीना क्लॉक के तर डेटर श्रांसर होगा नहीं क्लॉक का लाइन जो होगा उसका भी दो लाइन होगा CL के P and CL के N अध्युक Bolsonaro के duas-chatᵉड बनेगेटिब अपने लाइन से जाता रहेगा कंटिफिटिव आपने लाहें तौ से जाता रहेगाा संटेवश नेगेटीव अपने लाइन से कंटीनुट जाता रहेगा और opposite पॉजिटीवा नेघटीव का जाहेगा जब इसका नेगेटीव क्लॉप मिलेगा पोजिटीव क्लॉप जाहेगा जब पॉजिटिभ लफ मिलेगा तो यह होता है डड़ा कमiban केश्ण करने का सबसे फा आ लूवip इंड़स्ट्री चीज प्रोशेसर इंटर्फेस्थ मतलब मोबाल सोण में जो हैं आतसा के सार्थ युज़ने वाला इंटर फेस कर दो सबसे हाई स्पीड जो पार्ट होता है उसके लिए युज़ने वरा सिस्टम है तो यह जो मिपी प्रोटोकल है वह आपको दो जग़े मिलेगा एक डिस्प्ले कनेक्टर में और दूसरा कैमरा कनेक्टर में लुग दुनों में ग्राफिक डिस्प्ले में क्या करता है CPU ग्राफिक को यजने के लिए मिसेन में और डिस्प्ले में भीजने विए क्या होगा भूभा है उसके ये Hagrid संश्थ्रेंट में अगर आपको कहीं पर आए तो है तो आपको क्या समझना है ओका है प्रीटिव नेगेुटिफ अलग करके ब больन यसेa को सब से फाश्टर टाइप का कीमिकेशन को समझ सकते हैं इस में क्या हो गहां पोजिटिभ और नेगतिव के लिए क्लॉक ही यह जागा तो आपके कैमरा में कितना हो सकता है में पिल्ए अगर बाहनी छोटा कैमरा है तो उसमें माने दो दो लाइन और दी जीरो डिवन क्या होग और दो लाइन क्लॉक का छे लाइन हो गया मतलब डेटा ट्रांसपर करने के लिए और चैमेरा ज्याधा पिक्षल का है 16 मेगा पिक्षल या उससे ज्यादा है तो फिर इसमें कितना हो सकता है मानिए धी ट्री डी टू दी ट्री मतलब फोर पेर अगर लाइन है उसमें डेटा लेने के लिए 6 और 2 और 8 लाइन हो गया और फिर यह हो गया तोटल टेल लाइन के थूट डेटा ट्रांसपर हो सकता है अब बाद में अभी से और भी जादा फंक्षन भी आ सकता है मतलब लाइन को बढ़ाया जा सकता है अगर मानिए कैमरा बहुत ही जादा है बहुत ही हो जाएगा अब वीडियो रिकार्ड करने के कोशिज कीजिए और क्यामरा का होगा इस्टप जाएगा क्योंकि उसका डेटा इंदर ट्रांसफर ही नहीं पहुत है अगर कम्निकेशन का लाइन अगर कम है या स्लो है तो तो समझ गए मीपी लाइन किसे कहा जाते मालम हो गया इसमें क्या होगा डेटा लाइन का पोजिटिव निगेटिव एन क्लॉक लाइन का भी पोजिटिव निगेटिव निगेटिव होगा और नंबर ओफ लाइन कम ज्यादा हो सकता है फ्रॉंट क्यामरा में कम रहेगा बै पहले बोल्टेज का लाइन मिला है चार चार टाइब का बोल्टेज मिला है फिर मीपी लाइन मिला है मीपी कितना हो सकता है लगबग टेन लाइन का मीपी हो सकता है इससे उपर भी हो सकता है और कम भी हो सकता है कैमरा का कैपश्टीर के अंसार और इसके अलावा चलिए इसके कि आप निए ओट फोकस का बोलटेज तो आप अपाश इनेवल भी करना होगा जब तक नहीं करेंगे तब तक अटो फूकस से टमेटिक तो काम करेगा नहीं तो आप अपाश इनेवल करने के लिए अलगे रहेगा इस प्रफोकस का बोल्टेज अलग रहेगा और इनेवल अलग रहेगा इसका लाइन अलग हो सकता है अधर्वाइस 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 से अधर्वाइस से बीनेवल किया रहा सकता है किसी में अलग फंक्शन भी हो सकता है अगर नहीं है अलग तो इस और इस डी लाइन चाहिए की नहीं चाहिए बदाए G SD डाडा सब्सक्राइब SDS क्वेरी के यह यह जैंאחे यह क्यामरा में लेकिन क्यों होताँ वो रीजन मैं पुछ रहूँगा आपसे इसका काम क्या रहेगा चलिए हमरे टाइम आप फुरा है लिंक बेस्ते हैं और आगे जीसे करेंगे पीर contrat आपितनि अग्रभी अग्रदोनिस मीडरे इसकी लीजना ca Lord् Smys åtर अभी पार आपन आपस करेंगर से इसका के हैं प्राव सकते हैं रहागी रहागे रहागे जीसे पीसे हैं झाल झाल